लंडन से, तो यह LLM मेरी हो चुकी है, तो इसके बाद मैं राजनीती में, मेरा इरादा था PhD करने का, लेकिन कुछ परिस्थितिया ऐसी बनी, और मैं राजनीती में आई और फिर दिल्चस भी बढ़ती चली गई, तो अब उपर वाले की क्रपा से लोकसभा का कैंडिडेट म मुझे बनाया गया है, हमारे मानिय अखिलेज जी दुआरा, तो महनत कर रहे हैं अपनी फील्ड में, और आगे के यही प्लान है, कि पार साल तरक अपने लोगों की अगर मौका मिला, नहीं भी मिला, तो भी लोगों के बीच में रहेंगे, और उनकी सिर्वा करें, क्योंकि यहां पर अगर महिला वोटर्स की बात करें, मुझे लगता है, क्योंकि एक महिला है और यूवा चेहरा है, आपको लग रहे है कि महिलाएं आपके साथ में जुड़े रहे हैं, और आप उनको किस तरह से सश्शक्त करना चाहरे हैं, क्योंकि आपको एक अच्छे प्राइसत भी मेरे साथ है, मेरे पिताजी की, और उसके बाद जो भी ले, जिस भी लायक हो अपनी पढ़ाई की वजह से हो, तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी पहल यही होनी है, हमारे आपर लड़कियों का अलग से कॉलेज नहीं है, तो मेरी अपनी तरफ से यही कोश प्राइस के द्वारा हो, या सरकार के द्वारा हो, जो भी हमारे कोशिच रहेगी, वो पढ़ाई के लिए ही रहेगी, हम लड़कियों का यहां पर एक कॉलेज खोलना चाहते है, तो जैसे भी तैसे होगा, हम उसमें पूरा प्रयास करेंगे, और यहां पर सेहत के लिए भी जो इंफ्रास्रक्ट्चर है, यहां पर हेल्थ केर फैसिलिटी बहुत कम है, और हमारे पूरे जिले में एक ही महिला डॉक्टर है, तो महिलाओ के लिए बहुत बड़ी चुनौतिया हैं और मेरी, मैं यही क्रमा जातियों में कि अगर मैं यहां पर निकल सकती हूँ, तो कही ही हमारी बहने हैं, वह भी आगे सामाजिक, और राजनेतिक, और एड्मिनिस्ट्रेटिव रोल में हिस्सा ले सकती हैं, तो उसके लिए मैं भी मैं आपने बहुत बहुत अच्छा और सकरात्मक वे में आपने बताए कि आप एजुकेशन वाई आगे बढ़ाना चाहते हैं, और इसे मैं आप यह भी बता दीजिए अपनी जीत को लेकर कितनी आश्वस्त हैं, दिखें यह मुद्धे यहां पर सभी लोग, सभी विराद्वी, सभी जाती के लोग यहां पर मौजूद हैं, और कोई अगर मैं किसी से उसकी जाती नहीं कोच हूँगी, तो कोई मुद से नहीं करते हैं, और कि हमें लगता है कि बात काम्यों होने चाहिए, बात आद को जो सामय जनिक कारियं हैं, चाहिए वो इज और शिक्षा के केंदर में हो, अगर उन पर हम लोग धियान देंगे, तो बिजिए कोई मुद्धे मिद्धे हrites में को सभी देंगे, आज से पहले में कहीं भी जाकर आप यहां पर किसी की बैटक में जाकर बैठेंगे आपसे कोई आपका धर्म और जाती नहीं कूछ लेगा तो हमारे लोगों के अंदर बहुत प्यार है और वहीं प्यार हमें बरकरार रखना है और अपने इलाके को कुछ ऐसे जो दल है जो भेदवाव फेल पूरी उम्मीद है और फैसला तो रिजल्ट के बार भी आएगा लेकिन उम्मीद पूरी पूरी है और सभी से हमें आशरवाद मिल रहा है तो हम अपने प्रयास में आज भी लगे हुए हम भी लिगे हैं चलते चलते एक सवाल मेरे दिमाग में आया क्यूंकि यहां की जो सि इस बतलाब को और क्या इसका इंपक्ट पड़ेगा? ना किसी योजना का लाब मिलेगा तो जो ये बड़ी जो देश की राजनीती जिस तरीके से चल रहे है और भाजपा जिस तरीके से एक जगे पर हर जगा चुनाव लड़ती आ रहे हैं तो ये पहली बार ऐसा हुआ है कि अब लोकल इसूज क्योंकि दस साल से दबे वे ये इस जो जगी हैं क्योंकि इनके जो लोग हैं तो है जो तो यहां के जो जग्रफिनेधी जो बीज़्पी के होते हैं वह अकसर मिष्कशलिये पाए जाते हैं तो जो बात अब हमार लोगों को डस साल के बाद समझ में आने लग का हैं और इसलिए मुझा तरह कि आ Сार्या को अप और आपने RLD का सवाल किया तो बिल्कुल ये RLD का इलाका जरूर है और हम सब ही यहां पर चौधरी चरंशी जी के अंडियाई ही हैं और मेरे मन में बहुत सम्मान है जैन चौधरी जी के लिए मैं आपको बता हूं उन्हें मेरा नाम आगे किया था जब हमारा गट बंदन लेकिन कि यहां पर प्रत्याशी भाजपा के हैं और उनकी एंटी इंकम्बंसी बहुत जादा रही है तो उस हिसाब से जो लोग जुडते उनके साथ वो जुडने ही रहे हैं और जो लोग पहले से हैं उनमें भी उत्सान ही हैं तो इस वज़े से हमें नहीं रटा कि इतना क लोग उने मीलों पर दिये हैं, मैं धर्नों में मौझूद रही, हमारे जो आरेली के विधायक हैं, वो लोग सब मौझूद रहे, लेकिन भाजपा की संसद ने कभी आकर ये भी नहीं देखा, कि ये मेरे संसद ये शेत्री के लोग हैं, ये समस्या के लिए यहां पर दरी जलो जलो, मोर मोद द ने वादी क्लाबो